गुड बॉर्णिंग एवरिवान वेलकम बैक इन गुर्पुष पुपिश्यल आप सब लोग स्वस्थ होंगे और मस्थ होंगे तो आज है फस्ट मई और मेरी मॉर्णिंग की शुवात होगी है मैंने शावर ले लिया है और वाश्री मशीन को लगा दिया है विकोज अगर कपड़े सुवे धूल जाएं तो अच्छा है यहां भी लाइट का इशू है दिन में लाइट चली जाती है गर्मी बहुत होती है राजस्थान में अभी यहां पे दिन में 41-42 तक टेंप्रेचर चला जाता है तो अभी मैं मॉर्णिंग में बनाने वाली हो आई के भी ना तो मेरी दिन की शुरुआत नहीं होती है तो आप मुझे यह पिताना कि कौन-कौन चाइड लबर है मेरी इस यूट्योब फैम्ली में है अब बनाने लगी हूं नदर के लिए खिचड़ी इसके लिए मैंने धाल-चाबल लीए हैं एक एक सम्मच और इनको मैंने दो के सोक कर दिया था पैन में मैने थोड़ा सा देशी घी लिया है और थोड़ा सा बना हुआ जीरा पाउडर एड़ किया है आप थोड़ा इंग भ ब्लूट only नमक में में इसको बिलकुल हळका कि अच्छाय दोगते हैं हमें नमक में इसको हलक सी तो यहां पर मैंने गाजर मेरे पास पड़ेवीड मेंansen कर सकते हो कोई भी आपने जो वैजी आड़ करनी हो आप इसमें आड़ कर सकते हो तो अभी हम इसको एक विस्ट लगवा लेंगे अच्छे से और उसके बाद इसको थोड़ा-थोड़ा मैश कर लेंगे जब मैंने स्टार्टिंग में नदर को सिक्स मंथ के बाद फूर देना स् तो मैं वह वली खिच्डी देती इसको जैसे इसका एट्थ मंथ स्टार्ट हुआ फिर मैंने इसको ऐसी सिंपल खिच्डी बनाने स्टार्ट कर दी और इसको थोड़ा-थोड़ा मैश कर लेती थी और ऐसे देती थी क्यूंकि अगर आप बिल्कुल स्मूध पेस जैसी दोग आज इवनिंग में इतना सुहाफना मुसम हुआ हुआ था इतनी ठंडी हवा चल रहे थी और ये देखिए बादल भी घिर घिर के आ रहे थे ऐसे लग रहा था कि थोड़ी से बारिश तो हो ही जाएगी और गर्मी से रात मिलेगी बढ़ हवा ने सारे बादल उड़ा दिये बारिश तो हुई नहीं हवा चलने से मुसम तो बहुत ही सुहाबना हो गया था तो अभी मैं आपके साथ तवा क्लीनिंग के कुछ टिप्स शेयर करने वाली हूँ यह देखिए यह मैंने तवा लिया है और साथ में मैंने गरम पानी कर लिया था पहले और गरम पानी में ही मैंने जो विम बार है उसको थोड़ी तेर के लिए सोक कर दिया था अब यह बार विनेगर और विमबार में आपने जो तवाई आपका उसको ओवरनाइट सोक करके रखना है गरम पानी अभी ओड्याला ने ओर ने दाल देना है पानी आपने इतना डाल नहीं कि आपका जो तवा है वह अच्छे से डिप हो जाए तो अभी यह देखिए, यह मैंने गरम पानी पहले करके रखा हुआ था, अब मैं इसमें यह डाल रही है, एक्शली यह स्प्राथ में फिट नहीं आ रहा था, मैंने इसके जो बटन्स है उनको सेट किया था, तबा थोड़ा हिलता था, तो उसके वज़ा से अभी तबा सेट तो मैंने इसको थाली में ट्रांसफर कर दिया है, तो मैंने इसको थाली में ऐसे ही ओवरनेट रखा सोग करके, और नेक्स टेज मॉर्निंग में आप इसको क्लीन करें, तो जो नीचे विंबार और विनेगर वाला मिक्शर है, थोड़ा थोड़ा वो भी लेते जाएं, और एक न्यू सक्रोच प्राइट लिया है मैंने, उसके साथ हम इसको रब करेंगे, आपने विंबार लगा के इसको थोड़ा थोड़ा रब करते जाना है, और धीरे धीरे आपका जो तवा है वो क्लीन होता जाएगा, देखिए मैं आपको दिखा रही हूं आगे वीडियो में ये एक दम बिल्कुल साफ हो जाता है और आपको जादा मेनत भी करने ने पड़ती, ओवरनेट रखने से ये जो काला काला जमा होता है ना, ओयल घी का प्रांठे वेगरा बनाते हैं और मेरे घर में तो अब फ्रिक्वेंटली आमलेट बनता ही रहता है, तो उसकी वज़ा स बीदना दवा मेरा जल्दी काला हो जाता है, तो मैं इसको ऐसे ही साफ करती हूं और बहुत जल्दी ये साफ हो जाता है करता है सक्रोस ब्राइट के साफ करते वक्त भी आप गरम पानी ले सकते हो उससे क्या है आपको थोड़ा इजी पड़ेगा अगर अच्छे से तवा साफ ना हो रहा हो लेकिन ओवरनेट सोक करने से एजीली क्लीन हो जाता है मैंने देखी हम पर बिल्कुल भी गरम पानी ने दिया ह सिर्व इंबार और सक्रोस ब्राइट के साथ ही इसो साफ किया है देखिए दवा कैसे चमक लिया है डिनर में आज बनने वाला है कद्दू कर्मियों की स्पेशल सब्जियां तो कद्दू भिंडी तोरी और लोकी ही है हाँ एक में भूल गई सब्जी वह है क्रेले क्रेले भी बहुत अच्छे लगते हैं तो यह दिखिए यहां मैंने कडाही में ओयल लिया है और उसमें मैंने थोड़ा मेथी दाना और जीरा एड़ किया है इसको हमने अच्छे से भून लेना है मित्थी दाने को आपने हलका गोल्डन ब्राउन कर लेना है ज्यादा बिल्कुल डार्क जो ब्लेक होता है वैसा नहीं करना हलका हलका गोल्डन ब्राउन इसको रखना है तो इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है आप यहाँ वे एक सूखी लाल मिर्स भी एड़ कर सकते हो मैं एड़ करना भूल गई थी वो भी डालोगे तो वो भी अच्छी लगती है इसमें और अभी मैंने एड़ की है थोड़ी सी हिंग हिंग के साथ इसका फेवर बहुत ही अच्छा आता है यह मैं बिना टमाटर वाला आज कद्दू बना रही हूँ जब मैं कद्दू बनाती हूँ मैं टमाटर नहीं एड़ करती हूँ उसके जगा में आमचुर पाउडर ही डालती हूँ और यह बोथ ही टेस्टी बनता है यह देखिए थोड़ा सा लसून एड़ किया है लसून को थोड़ा सा भूनेंगे और उसके बाद फिर हम एड़ करेंगे ओनियंज जैसे ही आपको लगे कि लसून हलका ब्राउन होना स्टार्ट हो गया है तो उसमें आप प्याज एड़ कर दें तो यहां पे मैंने प्याज को एड़ कर दिया है अब इसको हम भून लेंगे प्याज को भी हमने ज़दाने पकाना है बिल्कुल लगल नहीं करना है इसको भून भून के बस हलका सही इसको पकाएंगे यह दिखिए प्याज हलका हलका पक गया है इसको हमने ज़्यादा ब्राउन ने करना है अब इस मूवमेड में हम इस पे थोड़ी सी हल्दी एड़ करेंगे और थोड़ी सी देगी लाल मिर्च और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और उसके बाद फिर थोड़ा सा पानी एड़ करेंगे पानी इसलिए एड़ करते हैं कि हल्दी जो होती है वो ओल में के बार कॉंटेक्ट में आते थोड़ी से जल जाती है अगर आप पानी एड़ कर दोगे या फिर अपको टोरी में हल्दी और मिर्च का जो पाउड़र डालके उसमें थोड़ा सा पानी डालके उसको एड़ कर दीजिए तो उसमें एक अलग ही टेस्ट आता है हल्दी का तो यहां पर यह मैंने अद्रक और हरी मिर्च जो काटी हुई थी वो एड़ की है यह देखिए यहां पर मैंने एक चमच आमचुर पाउडर का एड़ किया है टमाटर इसमें मैंने बिल्कुल भी यूज ने किया है आमचुर पाउडर डाला है एक चमच और उससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है और इसको हम थोड़ा सा एक गोमिनेट पकाएंग और उसके बाद हम इसमें एड़ कर देंगे कद्दू हाँ नमक डालना तो मैं भूली गई थी तो यहां पर भी मैंने नमक डालना था तब मैं भूल गई थी एड़ करना तब अभी मैंने यहां पर नमक डाने में खतम हो गया था तो मैंने उसको फिल भी किया और थोड़ा स और बाद में एड़ किया यह दिखिए अभी मैंने एड़ कर दिया है कदू तो इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसको कवर करने से पहले इसमें एक चम चीनिक आड़ करेंगे आमचूर हमने पहले ही डाला है तो इससे क्या कद्दू है जो खटा मिठा बनेगा उसमें थोड़ा सा पाने लगा के ना मैंने उसको फिड़क दिया था और अच्छी से पका लिया एक्चुरी तब लाइट चले नहीं है तो आप भी बनाईए और इसे ट्राइए कीजिए और अभी मैं मैं बनाने जारी हूं एक हेर पैक यह मेरे पास आमला थे आपने मेरे पिछले ब्लोग देखे होंगे तो आपने देखा होगा कि मैंने आमले के अचार की रैस्पी शेयर की थी आपके साथ चटनी की तो उसमें आपने देखा होगा यह देखिए उस टाइ मेरे पास थोड़े से आमला बच्चे हुए थी तो मैंने उनको सुखा लिया था सुखा कि अभी मैंने इनको पीस के इनका पाउडर बना लिया है तो अभी मैं हेर पैक बनाने के लिए यूज कर रही हूं यहां पे द आउडर लिया है आमले का पर उसके साथ मैंने आफ क्टोरिय जो देहीं ली है तो इसको हमने अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसको ट्वण टी मिनट्स के लिए चोड़ देंगे और उसके बाद हम बालों में अपलाई करेंगे पर इस से पहले हम इसमें ना थोड़ा से को और इसको मिक्स करके थोड़ा साइड पे रख देंगे और बाद में फिर अपलाई करेंगे अपने हेर्स के ऊपर यह पैक आप चार-पांच मीने लगातार लगाईए आपको इसका इफेक्ट जरूर पता लगेगा एक बार लगाने के बाद यह आपको इसका इफेक्ट दिख जाता है आप इसमें रीठे और शिक्का काई जो होती है उसका पावडर भी मार्केट से मिल जाता है नहीं मिलता है तो आप लाके भी बना सकते हो वो भी एड़ कर सकते हो मेरे पास अभी नहीं था तो मेरे नेक्स टाइम जो है उसके साथ बनाऊंगी फिर आपको दिखाऊ होंगी तो यह दिखे इसको भी में हैर पर अप्लाई करूंगी और आपकी हैर इससे ना बहुत ज्यादा सिल्की और स्मूध हो जाते हैं आपने ऐसे अपने हैर की दो पार्टिशन कर लेनी है आपने बिल्कूल बालों को कॉम कर लेना है अच्छे से और टैंगल फ्री कर लेना है उसके बाद फिर आपने ऐसे पार्ट्स निकाल निकाल के इसको अपनी रूट्स तक लगाना है उपर उपर ने लगाना बालों के इसको अपनी रूट्स तक अंदर तक लगाना है तब जाके इसका इफेक्ट आपको मिलेगा यह नैच्रल पैक आपकी स्केल्प के लिए भी ये बहुत अच्छा है पैक लगाते वक्त मेरा बेबी उठकिया था तो मैंने फिर बीच में ही ऐसे बाल बांद के ना फिर उसको पहले सुलाया तो उसके बाद फिर मैंने अच्छे से पैक है जो पूर तरह अप्लाई कर लिया बालों में यह दिखी यह मैंने अच्छे से अप्लाई कर लिया है इसको मैंने दो तिन घंटे के लिए बालों पे लगे रहने दिया और उसके बाद मैंने हेर वाश कर लिया है यह देखिए मुझे तो बहुत ही लाइट और सॉफ्ट लग रहे हैं आप भी यह पैक बना के जरूर लगाएं हां मैंने पैक जो लगाया था उसको मैंने पहले अच्छा से वाश किया उसके बाद मैंने माइड शैंपू भी कर लिया था तो यह आपकी च्वाइस होत है ना इन सब चीजों का इफेक्ट हमें अगर हम रेगुलर यूज करें तो लॉंग टरम में दिखता है तो आप इसको चार-पांस मीने लगातार लगाएं फंद्रा-पंद्रा दिन के गैप में तो फिर आपको पता चलेगा इसका इफेक्ट यह बहुत ज़दा ही इफेक् तक यह सो मुच पर वाचीं अगे न ममा अगव तो आगे अगे ममा चलो चलो